नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्नों को और आज हम इसमें देखने वाले हैं, आपको पता ही है कि 12 दिसंबर को यानी कि 12 दिसंबर 2021 को उत्तराखंड लोअर पीसीएस का दोस्तों एग्जाम हुआ था। उसमें जो उत्तराखंड के क्वेश्चन पूछे गए थे उन्हें हम यहाँ पर देखने वाले हैं और आपका स्कोर कितना हो रहा है ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। UKPSC किस तरह के क्वेश्चन पूछता है, यूके ट्रिपल एस सी के मुकाबले दोस्तों यहाँ कुछ क्वेश्चन जरूर आसान रहते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, उत्तराखंड में निम्न में से किस स्थान पर प्राचीन शिलालेख मिले थे? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों कालसी से मिले थे, ये आपको भली भांति पता है। और कालसी शिलालेख की दोस्तों जो खोज की थी वो की थी मिस्टर फॉरेस्ट ने, मिस्टर फॉरेस्ट ने की थी 1860 में। और इन शिलालेखों का दोस्तों निर्माण किया था मौर्य शासक अशोक ने। जो ये कालसी शिलालेख है दोस्तों ये किस नदी के संगम पर है? दोस्तों ये है यमुना और टोंस नदी के संगम पर। वैसे दोस्तों यहाँ जो यमुना, टोंस और एक अमलावा नदी भी यहाँ बहती है। कई बार एग्जाम में ये भी आता है कि ये जो कालसी शिलालेख हैं ये किस भाषा में है और किस लिपि में। कालसी शिलालेख दोस्तों ये किस भाषा में है? भाषा है प्राकृत और लिपि दोस्तों कौन सी है? लिपि है ब्राह्मी। ये आपको याद रखना है, पाली नहीं करना है। अगर प्राकृत ऑप्शन में नहीं है तब आप पाली टिक कर सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कालसी। अगला है कुमाऊं राज्य के चंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इसका सही उत्तर का दोस्तों अंतिम शासक कौन था? ये हो जाएगा महेंद्र चंद था। और ये दोस्तों जो महेंद्र चंद्र है ये अंतिम शासक है, बासठवें नंबर का दोस्तों ये शासक था। और इसकी मृत्यु हो जाती है यानी कि मारा जाता है युद्ध में अल्मोड़ा में। अल्मोड़ा के पास हौलबाग एक जगह पड़ती है, हौलबाग विकास खंड। तो हवलबाग में दोस्तों 1790 में युद्ध होता है, हौलबाग का युद्ध, और यहाँ महेंद्र चंद दोस्तों ये मारा जाता है। प्रद्युमन चंद दोस्तों ये प्रद्युमन शाही हैं, प्रद्युमन चंद नाम से कुमाऊं की गद्दी पर प्रद्युमन शाह बैठे थे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा option number B Mahendra Chand. Pradyuman Shah दोस्तों खुड़बड़ा के युद्ध में 14 मई 1804 को वीर गति को प्राप्त ये हो गए थे भी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा महेंद्र चंद्र। अगला प्रश्न है गूंट भूमि का अर्थ है। दोस्तों गूंट भूमि हमने कल भी देखा था। गूंट भूमि दोस्तों वो भूमि होती है मंदिर को प्रदत्त भूमि, उसे दोस्तों कहते हैं गूंट भूमि, ये आपको याद रखना है। और बाज बहादुर चंद ने कैलाश मानसरोवर के तीर्थ यात्रियों के लिए 1673 में गूंठ भूमि दान की थी, ये आपको याद रखना है। मंदिर को प्रदत्त भूमि, ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न है, हिमालयन डिस्ट्रिक्ट गजेटियर के लेखक कौन है? तो इसका सही उत्तर दोस्तों एटकिंसन, एडविन टी एटकिंसन, ये आपको याद रखना है। शेखर पाठक उत्तराखंड में कुली बेगार पर था, गढ़ी का नाटक मौलाराम, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एटकिंसन, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड शासन की वीर चंद्र सिंह गढ़वाली योजना निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित है? दोस्तों ये योजना कब आ गई थी? 1 जून 2002 को। वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना ये आई थी 1 जून 2002 को। और उसके बाद दोस्तों न जाने कितने एग्जामों में ये प्रश्न आ चुका होगा। परिभाषा दोस्तों प्रश्न की जरूर बदलती है हर बार, लेकिन इसका उत्तर नहीं बदलता है। उत्तर दोस्तों यही रहेगा कि कब आई थी, 1 जून 2002, जून 2002 या 2002 या किससे संबंधित है, तो ये पर्यटन से संबंधित है। यही प्रश्न दोस्तों बार बार घुमा फिरा कर आता है, अभी भी आएगा, लिख के ले लीजिए, अभी भी दोस्तों ये प्रश्न आएगा ही आएगा। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 के अनुसार उत्तराखंड के निम्न में से किस जनपद की प्रति व्यक्ति आय 2016-17 में सर्वाधिक रही? ये प्रश्न भी दोस्तों पूछा गया था। इसका सही उत्तर हो जाएगा देहरादून, आपको नहीं करना है दोस्तों, ये रही थी हरिद्वार में, हरिद्वार में रही थी। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? खिरसू दोस्तों पौड़ी में है, औली चमोली में है। दोस्तों कल भी हमने ये प्रश्न देखे थे ना, बिल्कुल देखे थे, आपको आ रहा होगा। कौसानी दोस्तों ये आपको पता है कि कौसानी को दोस्तों महात्मा गांधी जी ने भारत का स्विट्जरलैंड कहा था और ये दोस्तों है बागेश्वर में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। शीतला खेत दोस्तों ये अल्मोड़ा में है, बिल्कुल सही है। रानी खेत अल्मोड़ा में है, शीतला खेत अल्मोड़ा में है, बहुत सारे खेत हैं जैसे सिमल खेत भी है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड भारतीय राज्यों में किस स्थान पर है? बाईसवें बहुत दूर हो गया, पंद्रहवें, सोलह या उन्नीसवें। दोस्तों वैसे अगर देखा जाए तो उत्तराखंड का क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का स्थान दोस्तों अठारहवां है, लेकिन यहाँ पर अठारह ऑप्शन में नहीं है तो उन्नीसवां आप टिक कर सकते हैं। तो अठारह दोस्तों है अगर अब आएगा तो एग्जाम में। और उत्तराखंड का कुल क्षेत्रफल आपको मोहजबानी बिल्कुल उंगली ऊपर याद रखना है, वैसे मोहजबानी याद रखना है, तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर, तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर उत्तराखंड का क्षेत्रफल है और भारत के क्षेत्रफल का एक दशमलव छः नौ प्रतिशत है। ये भी आएगा, इसे भी मोहजबानी याद रखिए। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का लिंगानुपात 2011 की जनगणना के अनुसार है नौ सौ और भारत का लिंगानुपात कितना है दोस्तों? वो है 943। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों जनगणना से जरूर प्रश्न आता है और जनगणना से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य मैं आपको दोस्तों व्हाइट बोर्ड पर बहुत जल्दी कराऊंगा आपके पेपर से पहले, बिल्कुल निश्चिंत रहिए, एग्जाम में प्रश्न फंसेगा। अगला प्रश्न है, नीचे लिखे नामों में से उस नेपाली राजा का नाम इंगित कीजिए जिसने बारहवीं सदी के अंत में खस देश, केदार भूमि और दानव भूतल प्रदेश पर राज्य किया। आप इससे समझ सकते हैं बारहवीं सदी के अंत में बोले तो ग्यारह सौ तिरानबे में, ग्यारह सौ तिरानबे में। तो इसने किसने किया दोस्तों? ये क्या था? अशोक चल्ल ने, अशोक चल्ल ने। तो ये आपको याद रखना है, नेपाल राजा अशोक चल्ल ने ये खस देश, केदार भूमि, दानव भूतल प्रदेश और ये कत्यूरी राज्य के कुछ भाग पर दोस्तों, यानी कि उत्तराखंड पर कुछ भाग पर अधिकार कर लिया था। इसकी जानकारी मिलती है किससे? गोपेश्वर त्रिशूल लेख से, गोपेश्वर त्रिशूल लेख से, ये आपको याद रखना है। और जो यहाँ पर एक कराचल देव है दोस्तों, इसने क्या था 1223 ईस्वी में, इसने भी दोस्तों कत्यूरी राज्य को अपने अधिकार में ले लिया था, उत्तराखंड के कत्यूरी राज्य को, ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, इसका सही उत्तर हो जाएगा अशोक चल्ल। अगला प्रश्न है, अल्मोड़ा आलमनगर का संस्थापक था। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा बालो कल्याण चंद। रुद्रचंद आपको करना है नहीं। सोमचंद दोस्तों ये चंद वंश का संस्थापक है, ये आपको याद रखना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बालो कल्याण चंद ने। बालो कल्याण चंद ने दोस्तों अल्मोड़ा में लाल मंडी किला या फोर्ट मायरा किला भी दोस्तों बनाया था, ये आपको याद रखना है। खगमरा किला दोस्तों ये बनाया था भीष्मचंद ने, इसे भी आपको याद रखना है। लाल मंडी किला दोस्तों जरूर से आएगा एग्जाम में। अगला है, सोलह सौ अट्ठावन में किस मुगल शहजादे ने श्रीनगर गढ़वाल में शरण ली? दारा शिकोह या सुलेमान शिकोह? तो इनमें से आपको लग रहा होगा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों सुलेमान शिकोह ने। तो ये आपको याद रखना है। पृथ्वीपति शाह के समय दोस्तों ये शरण ली थी और सुलेमान शिकोह को दोस्तों कहा जाता है अभागा शहजादा, अभागा शहजादा सुलेमान शिकोह को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना पंतनगर में हुई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के समय 17 नवंबर 1960 को, और गोविंद बल्लभ पंत जी के नाम पर उसको रखा गया था उन्नीस सौ बहत्तर में। जो आप गोविंद बल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय नाम आगे से देखते हैं तो गोविंद बल्लभ पंत जी का नाम दोस्तों ये रखा गया उन्नीस सौ बहत्तर में। 17 नवंबर 1960 में स्थापना की गई पंतनगर में भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य के अस्तित्व में आने के बाद प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया? अभी भी आएगा, अभी भी आएगा एग्जाम में। तो 27 मार्च 2016 दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर है। तो याद कर लीजिए 12 मई 2016 तक दोस्तों ये लगा था।
अगला प्रश्न है, निम्न में से ब्रिटिश कुमाऊं के किस कमिश्नर ने पुलिस व्यवस्था के स्थान पर सामान्य प्रशासन के लिए पटवारी व्यवस्था लागू की? पटवारी का पेपर होने वाला दोस्तों कब? जनवरी में। तो आप भी बन जाएंगे फिर पटवारी, लेखपाल, मेरिट के आधार पर आपको मिलेगा पटवारी या लेखपाल। दोस्तों ये किया था ट्रेल ने। और ये प्रश्न दोस्तों जरूर आएगा, लिख लीजिए, राजस्व पुलिस व्यवस्था उत्तराखंड में कब लागू हुई? अठारह सौ चौहत्तर में। कुमाऊं कमिश्नर उस, उस समय कौन थे? हेनरी रैमजे। बिल्कुल छपेगा दोस्तों, एग्जाम में आएगा, बिल्कुल रट लीजिए। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की विधानसभा में अनुसूचित जाति बोले तो एससी के प्रत्याशियों के लिए कितने स्थान आरक्षित हैं? दोस्तों एससी के लिए कितनी सीटें हैं? तो तेरह सीटें हैं। एसटी के लिए कितनी सीटें हैं? तो दो सीटें हैं। ओबीसी के लिए कितनी सीटें हैं दोस्तों? एक भी सीट ओबीसी के लिए आरक्षित नहीं है। तो एससी के लिए तेरह सीटें हैं और अनारक्षित सीटें कितनी हैं? तो कुल कितनी सीटें हैं दोस्तों? सत्तर सीटें हैं। पंद्रह सीटें दोस्तों कैसी होगी? आरक्षित वाली होगी, तो बची कितनी? पचपन सीटें दोस्तों वो होगी अनारक्षित। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश गढ़वाल का 1840 में मुख्यालय कहाँ था? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों पौड़ी में था, बिल्कुल याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनर्विलोकन करने हेतु राज्य वित्त आयोग का गठन कौन करता है? दोस्तों राज्य वित्त आयोग का गठन कौन करता है? प्रत्येक पांच वर्ष पर ये करता है राज्यपाल। और ये किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 243 के आई में। ये भी आपको मुहजबानी याद रखना है, एग्जाम में दोस्तों सीधे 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 आएगा प्रश्न। अगला प्रश्न है, ग्रामीण एवं कृषि विकास समिति की स्थापना कहाँ की गई? हल्द्वानी भी है, नैनीताल भी है, देहरादून भी है, पौड़ी भी ऑप्शन में है। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा हल्द्वानी में हुई थी ग्रामीण एवं कृषि विकास समिति की स्थापना हल्द्वानी में उन्नीस सौ पिचानबे में। तो मोहजबानी इसे भी याद रखिए। अगला प्रश्न है, नैनीताल में राजभवन की स्थापना किस वर्ष की गई? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों अठारह सौ सत्तानबे में। डेट याद रखिए 27 अप्रैल अठारह सौ सत्तानबे को नैनीताल राजभवन बोले तो हाईकोर्ट भवन की नींव पड़ी थी। स्थापना किस वर्ष में की गई? यानी कि उन्नीस सौ सत्तानबे में, सॉरी उन्नीस सौ सत्तानबे बोल दिया मैंने, अठारह सौ सत्तानबे में दोस्तों इसकी नींव पड़ी थी। इसका जो निर्माण कार्य पूरा हुआ था वो हुआ था सन 1900 में। ये भी आपको याद रखना है। निर्माण किसने कराया था दोस्तों? ये कराया था Saint Tony McDonald, Saint Tony McDonald. Design किसने तैयार किया था? डिजाइन किया था स्टीवंस व ऑरेटर ने। ये भी आपको मोहजबानी याद रखना है। अजय रावत जी ने दोस्तों बुक में शैली भी बताई है कौन सी शैली में है, तो दोस्तों गॉथिक शैली में है। ये भी लगे हाथ याद रखिए, गॉथिक शैली में।
अगला प्रश्न है दोस्तों, आगे बढ़ें उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए लाइक और वीडियो को दोस्तों शेयर भी जरूर कीजिएगा अगर आपके कोई मित्र दोस्त इन एग्जामों की तैयारी कर रहे हैं तो। कुमाऊं मंडल एवं कुमाऊं मंडल विकास निगम एवं गढ़वाल मंडल विकास निगम की स्थापना की गई। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा 31 मार्च 1976 को, बोले तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका सही उत्तर। सीधे सीधे एग्जाम में छपेगा, बिल्कुल रट लीजिए। अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति बोले तो एससी का प्रतिशत कितना है? दोस्तों ये है अठारह दशमलव सात छः प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी। लगभग दोस्तों 18 लाख कितनी कितनी जनसंख्या इतनी दोस्तों इनकी जनसंख्या एससी की 2011 के अनुसार। अभी दोस्तों 2021 के जो आंकड़े आएंगे उसमें और ज़्यादा जनसंख्या जो है वो बढ़ चुकी होगी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और एससी का लिंगानुपात दोस्तों कितना है? वो है 936। और उत्तराखंड का लिंगानुपात कितना है? नौ सौ तिरसठ है। भारत का लिंगानुपात कितना है? 943 है। तीनों मोहजबानी याद रखिए। अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? चिपको आंदोलन दोस्तों चमोली से शुरू हुआ था 1973 में, ये आपको भली भांति याद होगा। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में सर्वाधिक एवं न्यूनतम जनसंख्या 2011 जनगणना वाले जनपद हैं। जनसंख्या से दोस्तों UKPSC के जो भी एग्जाम होंगे यहाँ से प्रश्न 100% आएगा, ये आप बिल्कुल याद रखिए। जनसंख्या से आएगा आएगा। और दोस्तों व्हाइट बोर्ड पर भी मैं जनसंख्या से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य आपके सामने लेकर आऊंगा बहुत जल्दी। तो सर्वाधिक दोस्तों ये हो जाएगा जनसंख्या हरिद्वार की, और सबसे कम दोस्तों ये हो जाएगा रुद्रप्रयाग, बोले तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, झिरौली बागेश्वर एवं चंडाक पिथौरागढ़ में कौन सा खनिज मुख्य रूप से पाया जाता है? दोस्तों ये हो जाएगा मैग्नेसाइट, इसका सही उत्तर है, बोले तो ऑप्शन नंबर सी। झिरौली दोस्तों ये अल्मोड़ा और बागेश्वर की सीमा पर है। वैसे बागेश्वर कई बुकों में आपने देखा होगा, झिरौली अल्मोड़ा, तो झिरौली बागेश्वर अल्मोड़ा की सीमा पर है। तो झिरौली बागेश्वर और चंडाक दोस्तों पिथौरागढ़ में मैग्नेसाइट दोस्तों मुख्य रूप से पाया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, ये वही प्रश्न है, गौर से देखिए इस प्रश्न को, जो कि फॉरेस्ट गार्ड की परीक्षा में भी आ चुका है और UKPSC ने भी अपने एग्जाम में इस प्रश्न को पूछा है। सगंध पादप केंद्र सीएपी उत्तराखंड में किस स्थान पर स्थित है? दोस्तों ये है सेलाकुई देहरादून में, सेलाकुई देहरादून में। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड के किस जनपद में महिला साक्षरता न्यूनतम थी? बिल्कुल छपेगा प्रश्न, महिला साक्षरता न्यूनतम दोस्तों उत्तरकाशी में, इसके बाद टिहरी में। सबसे कम दोस्तों उत्तरकाशी में थी, उसके बाद दूसरे नंबर पर टिहरी जनपद रहा था। और अगर आएगा कि सर्वाधिक महिला साक्षरता दोस्तों पहले नंबर पर देहरादून और दूसरे नंबर पर नैनीताल। ये भी आपको याद रखना है दोस्तों, एग्जाम में बिल्कुल प्रश्न छपेगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड के किस जनपद में महिला, दोस्तों ये प्रश्न हो गया है, हिमालय के लिए उत्तराखंड आजीविका सुधार प्रोजेक्ट ULIPH प्रतिबंधित किया जाता है। जबरदस्त दोस्तों एक क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा उत्तराखंड ग्राम्य विकास समिति, ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सरकार द्वारा किस तिथि से किसान प्रोत्साहन पेंशन योजना प्रारंभ की गई? उत्तराखंड में दोस्तों जो भी 60 वर्ष से अधिक उम्र के किसान हैं और जिनके पास 2 हेक्टेयर तक की भूमि है, स्वयं की, खुद की, दूसरे की नहीं, या दूसरे की खेती करते हैं दूसरे की भूमि पर वो भी नहीं, जिनके पास खुद की भूमि है 2 हेक्टेयर तक की, उन्हें उत्तराखंड सरकार के द्वारा एक हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन दी जाएगी। और ये पेंशन दोस्तों आई थी हरीश रावत के समय 15 अगस्त 2014 को। बोले तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य की सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी पश्चिमी अठहत्तर सत्रह मीटर इसकी ऊंचाई है। चौखंबा, त्रिशूल, नंदाकोट ये सभी के सभी पर्वत दोस्तों चमोली जनपद में हैं, तो ये आपको याद रखना है। त्रिशूल पर्वत दोस्तों ये इकहत्तर बीस इसकी ऊंचाई है। नंदाकोट दोस्तों ये चमोली और पिथौरागढ़ के बीच है। नंदाकोट जो है ये चमोली और पिथौरागढ़ के बीच स्थित है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में निम्नलिखित में से किस जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल सबसे अधिक है? दोस्तों बिल्कुल आसान है। अब यहाँ पर दोस्तों चमोली है नहीं, तो आप उत्तरकाशी आसानी से टिक करेंगे, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तरकाशी। अगर दोस्तों जरूरी नहीं है चमोली उत्तरकाशी हो, या दोस्तों जैसे दे दिया कि बागेश्वर, इसके अलावा चंपावत, रुद्रप्रयाग, हरिद्वार, इन जनपदों में से बताओ किसका क्षेत्रफल सर्वाधिक है, ऐसे प्रश्न आ सकता है। जो ऑप्शन है दोस्तों उसके अनुसार आपको टिक करना है। तो यहाँ पर हो जाएगा उत्तरकाशी। इसके बाद आएगा पिथौरागढ़ का नंबर। अगला प्रश्न है, अलकनंदा की कौन सी सहायक नदी कर्णप्रयाग में मिलती है? UKPSC दोस्तों पंचप्रयाग, पंचकुंड, पंचबद्री, पंचकेदार, यहाँ से प्रश्न जरूर से पूछता है। तो अलकनंदा की सहायक दोस्तों नदी है पिंडर, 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 कर्णप्रयाग में मिलती है। अलकनंदा और मंदाकिनी रुद्रप्रयाग, अलकनंदा भागीरथी देवप्रयाग, अलकनंदा धौलीगंगा विष्णुगंगा विष्णुप्रयाग।
अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के आधार पर निम्नलिखित जिलों को जनसंख्या के आधार पर आरोही क्रम में लिखिए। बोले तो दोस्तों बढ़ते हुए क्रम में लिखिए। सबसे कम जनसंख्या दोस्तों रुद्रप्रयाग की है। रुद्रप्रयाग के बाद नंबर आता है चंपावत का, चंपावत के बाद बागेश्वर का, बागेश्वर के बाद उत्तरकाशी। तो सबसे पहले आएगा तीन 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 हो जाएगा हमारा दो एक तीन, रुद्रप्रयाग, चंपावत, बागेश्वर, उत्तरकाशी। तो ऑप्शन नंबर सी होगा दोस्तों इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है 2001 से 2011, यानी कि दोस्तों 2011 के दशक में उत्तराखंड में जनसंख्या वृद्धि दर रही अठारह दशमलव आठ एक प्रतिशत। UKPSC दोस्तों जनसंख्या से तो पूछता ही पूछता है हंड्रेड परसेंट। अगला है उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीकृत जिला है। तो उत्तराखंड में दोस्तों सर्वाधिक नगरीकृत जिला है देहरादून, उसके बाद आता है हरिद्वार, उसके बाद आता है यूएस नगर, उधम सिंह नगर। सबसे कम नगरीकृत जिला दोस्तों कौन सा है उत्तराखंड में? यह है बागेश्वर। बागेश्वर क्योंकि दोस्तों वहाँ एक ही नगर है, वो भी खुद बागेश्वर। तो ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है उत्तराखंड के जनमानस पर सर्वाधिक व्यापक प्रभाव किस संप्रदाय का पड़ा है? दोस्तों ये हो जाएगा शैव और शाक्त संप्रदाय का पड़ा है। बोले तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी एक लोक गाथा नहीं है? जागर है, लाड़ीसा है, रमोला है। दोस्तों हारुल एक नृत्य है और हारुल नृत्य में दोस्तों जौनसारियों में ये होता है और इसमें रमतुला नामक वाद्य यंत्र अनिवार्य रूप से बजाया जाता है। अगला प्रश्न है निम्न में से किस जनपद में हिलजात्रा लोक नाट्य का आयोजन होता है? दोस्तों अभी कुछ महीने पहले ही हुआ था, पिथौरागढ़ में ये होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर, लखिया भूत इसमें मुख्य पात्र होता है। अगला प्रश्न है उत्तराखंड में निम्न स्थानों में से कहाँ दुर्योधन और कर्ण की पूजा होती है? दोस्तों उत्तरकाशी में नटवाड़ क्षेत्र में ये होती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है निम्न में से किस जाति की गणना हिमालय की प्रागैतिहासिक जातियों में नहीं की जाती? किन्नर, यक्ष, गंधर्व इनकी दोस्तों की जाती है। दोस्तों जो यहाँ पर शक है इसकी गणना नहीं की जाती है। अगला प्रश्न है तालेश्वर ताम्रपत्र किस राजवंश एवं राजधानी का पता चलता है? तो तालेश्वर ताम्रपत्र का दोस्तों जो संबंध है ये हो जाएगा पौरव वंश एवं राजधानी ब्रह्मापुर। चंद पवार कत्यूरी नहीं, पौरव वंश एवं राजधानी दोस्तों इनकी कहाँ थी? ये थी ब्रह्मापुर। ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से ब्राह्मणों की कौन सी उपजाति स्थान के आधार पर नहीं? सनवाल, सन के सनवाल, कपोली के जो छिमवाल दोस्तों ये सभी हैं, लेकिन जोशी नहीं है दोस्तों। जोशी उत्तराखंड में ये लोग महाराष्ट्र से और मतलब कि दूसरी जगह से आए थे, तो ये हो जाएगा जोशी। ये ब्राह्मणों की जाति उपजाति के स्थान पर नहीं है, इसका सही उत्तर हो जाएगा जोशी। तो जोशियों का दोस्तों बड़ा नाम है, जैसे सौरभ जोशी वर्तमान में ये ब्लॉगर अपने, और मनोहर श्याम जोशी दोस्तों बहुत बड़े, जैसे शेखर जोशी को हम पढ़ते हैं तो ये इनसे जैसे मनोहर श्याम जोशी है, शेखर जोशी है दोस्तों, ये भी हमारे सिलेबस में है, इनको भी आपको पढ़ लेना है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तराखंड से संबंधित नहीं? पुक्सा, थारू, जौनसारी। तो वैगा दोस्तों ये नहीं है, भोटिया है, राजी है। दोस्तों हमारे यहाँ पांच ही हैं सिर्फ, और ये बैगा दोस्तों नहीं है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न है। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you friend, thank you so much. अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।